अधर जो कर अधर कर दो कि अधर लेख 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 नमस्कार दोस्तोव? आपका बोंड डॉक्टर के अगले एपिसोड में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे DDH हिप की ये एपिसोड 5 है तो जैसे के प्रीवियस एपिसोड में हमने प्रीविक हार्णेस के क्युक्र देख सकते हैं यह थूसरा कोंप्लिकेशन देख सकते हैं ट्रांजिएंट फीमोरल नव प्रालिस या पालसी है है यह हईपरस्टेजीज से देखा जाता है पैलिग डीजीज भी देखी जाती है इरोजन हो जाता है पेल्विस का सुपिरियर टुदा एसेटाबलं य के लिए डिस्लोकेटेट पॉजिशन में रहता है इन फ्लेक्शन एन अब्दक्शन कि इंपॉर्टेंट होता है हार्नेस को डिसकांटिन्यू करना तीन से चार हफते में अगर ही प्रेड्यूस नहीं होता तो तो आउटकम्स कैसे होते हैं ओवराल सक्सेसरेट नबबे परसेंट होता है यह डिपेंड करता है एज जिस पर ट्रीट्मेंट इनिशियेट किया और टाइम इंदा हार्नेस कितना टाइम हार्नेस में रहे बच्चा अगर तो तीन से चार हफते तक ही रिलोकेट नहीं होता है तो पैवलेख हार्नेस अबैंडन करने ना चाहिए या तो अगर पैवलेख हार्नेस फेल हो जाता है तो सेमी रिजिड अब्डक्शन ब्रेस हम डाल सकते हैं और वीकली अल्ट्रासाउंड कर सकते हैं तीन-चार है इसके लिए बच्चे को अनेस्थीजिया देना पड़ता है और एक्सेसिफ फोर्स अगर यूज किया तो फीमर की हेड की ब्लट सप्लाइब लॉक हो सकती है और ये वैस्किलर नेक्रोसिज हो सकता है यह सब प्रोसीजर बहुत जेंटली करना चाहिए तो टेक्नीक क्या ह क्लोस्ड रिड़क्शन करते हैं और टोलानी मैनेवर यूज करते हैं जैसे आप इस वीडियो में देख सकते हो और फिर हम आथरोग्राम करते हैं कंफर्म करने को कि हिप का रिड़क्शन अच्छा है कॉंसेंट्रिक रिड़क्शन आनी चाहिए लेस देन 5 मिलीमीटर पूल of contrast दिखना चाहिए medial to femoral head और limbus का interposition बिलकुल भी नहीं होना चाहिए अगर तो medial side में डाइपूल 7 मिलीमीटर से ज़्यादा है तो फिर ये poor outcomes देता है और ये vascular necrosis का risk बढ़ जाता है आत्रोग्राम से हम identify भी कर सकते हैं कौन से structures reduction को block कर सकते हैं और adductor tenatomy भी करना चाहिए अगर patient को unstable safe zone है तो उसका मतलब है कि अगर excessive abduction required है maintain करने को reduction तो adductor tenatomy से भी ये procedure safe हो जाता है क्योंकि excessive abduction नहीं लगता स्पाइका कास्टिंग में हम immobilize करते हैं हिप को 100 degree hip flexion में और 45 degrees abduction में और neutral rotation रखते हैं स्पाइका कास्ट तीन महिने के लिए देते हैं human position में जैसे कि आप इस photo में देख सकते हो अगर wide abduction दे तो avascular necrosis का risk बढ़ जाता है हम एम करते हैं 55 degree से कम abduction हो safe zone में रखते हैं hip को कभी कभार हमें CT scan से reduction verify करना पड़ता है स्पाइका कास्ट देने के बाद और selective cuts करते हैं ताके बच्चे को ज्यादा radiation नहीं मिले छे हफ़ते बाद हम कास्ट चेंज करते हैं तो इसकी complications क्या हो सकती है इसकी भी complication हो सकती है avascular necrosis of the hip risk factors क्या होते हैं अगर abduction अपने साथ डिगरी से ज्यादा दे दिया तो impingement होता है posterior superior retinacular branch or medial femoral circumflex artery का abduction भी हमें safe zone पर रखना है safe zone पहले भी हमने बताया है angle होता है maximum passive hip abduction का और angle होता है hip reduction का जहां femoral head displace होता है acetabulum से जब hip 90 degree पे होता है तो जैसे आप इस diagram में देख सकते हो safe zone में रखना चाहिए अगर medial dipole reduction के बाद 7 mm से ज्यादा है मतलब stable नहीं है reduction और हमें open reduction के लिए proceed करना चाहिए तो अगले episode में हम open reduction की बात करेंगे और various ostotomies की बात करेंगे आज का episode यहीं खतम होता है अगर आपको पसंद आया तो like करिए share करिए और हमारा episode देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद thank you – अटब करें आपको देखने के लिएे हैं कर दो दो और रादा है और रादाय है यह जो अगले अज़ करेंगे लिए गनादा आपको दो जेए पनापको